आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, Doubtnut में आपका स्वागत है। इस क्वेश्चन में मेरे को दो मैट्रिक्स दे रखी है, ए और बी, ठीक है, और इनके ऑर्डर दे रखे हैं। ए मैट्रिक्स का ऑर्डर है पी इंटू क्यू और बी मैट्रिक्स का ऑर्डर है आर इंटू एस, ठीक है, रिस्पेक्टिवली बोला था तो ए मैट्रिक्स का पी इंटू क्यू होगा और बी का होगा आर इंटू एस, ठीक है। और यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है कि अगर उनको सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है, तो इनका सब्ट्रैक्शन पॉसिबल कब होगा, हमें यहाँ पर कंडीशन बतानी है। फर्स्ट ऑप्शन दे रखा है P is equal to R, Q is equal to S। Second option दे रखा है P is equal to Q, R is equal to S। Third option दे रखा है P is equal to Q और फोर्थ ऑप्शन दे रखा है P is not equal to R and Q is not equal to S, ठीक है। तो यहाँ पर आपको पता है कि अगर कोई भी मैट्रिक्स है मेरी A और B, ठीक है, यहाँ पर A और B दे रखी है मैट्रिक्स, ठीक है, इसका ऑर्डर दे रखा है P इंटू क्यू, ठीक है, और इसका मैट्रिक्स दे रखा है R इंटू एस, ठीक है। तो सपोज अगर A मैट्रिक्स, अगर मेरी A मैट्रिक्स ऑर्डर अगर हो जाए मेरा टू इंटू थ्री, ठीक है, दो रोज और तीन कॉलम, ठीक है, तो सपोज यहाँ पर आ गया कुछ भी twenty five, thirty one, twenty four, ठीक है, वन हंड्रेड फाइव, थर्टी सिक्स, ठीक है, इलेवन, ठीक है, ये आ गया। और ये कोई मैट्रिक्स है, ठीक है, जिसका ऑर्डर हमारा थ्री इंटू टू है, ठीक है, यानी थ्री रोज और टू कॉलम्स, थ्री रोज और टू कॉलम, ठीक है, कुछ इस तरीके से मैट्रिक्स होगी, ठीक है। यहाँ पर भी हम एलिमेंट कुछ भी रैंडमली ले लेते हैं, वन वन वन, ठीक है, वन, ठीक है, नाइन्टी नाइन, हंड्रेड, ठीक है, सेवेंटी थ्री और ट्वेंटी वन। तो आप जानते हैं यहाँ पर कि इन दोनों का सब्ट्रैक्शन पॉसिबल है ही नहीं, ठीक है, क्योंकि हमारी सब्ट्रैक्शन की यहाँ पर कंडीशन क्या होती है, सब्ट्रैक्शन की हमारी यहाँ पर कंडीशन होती है कि हमारे बोथ, बोथ मैट्रिक्स, यहाँ पर मैं इसको अच्छे से लिख लेता हूँ, both matrix should have, should be of same order, ठीक है, both matrix should, should be of same order, ठीक है, दोनों मैट्रिक्स हमारी सेम ऑर्डर की होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा ऑर्डर क्या था, एक का टू इंटू थ्री था, एक का थ्री इंटू टू था, ठीक है। यहाँ पर अगर टू इंटू थ्री होता और यहाँ पर फोर इंटू सिक्स होता तब भी हमारा यहाँ पर पॉसिबल नहीं था, क्योंकि both matrix should should be of same order, ठीक है, ये हमारा कंडीशन होती है। यहाँ पर हमारी सेम ऑर्डर है नहीं, ठीक है। तो अब अगर ए और बी का हमारा सब्ट्रैक्शन पॉसिबल होने के लिए, ठीक है, दोनों के ऑर्डर सेम होने चाहिए, और दोनों के ऑर्डर अगर सेम कब होंगे हमारे, दोनों के ऑर्डर तभी सेम होंगे जब P हमारा R के बराबर होगा एंड क्यू हमारा एस के बराबर होगा, ठीक है, ये होगा, ये कंडीशन होगी तभी हमारा यहाँ पर सेम आएगा। और ये कंडीशन हमारे कौन से ऑप्शन में दे रखी है, पी आर के बराबर और क्यू एस के बराबर हमारी फर्स्ट ऑप्शन में दे रखी है, तो फर्स्ट ऑप्शन ही इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर आ गया, ठीक है। Thank you so much guys, I hope you like the video.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।